हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि कल जो टेस्ट हुआ था उसका आंसर की रिलीज़ कर दिया गया है। आपको आंसर की और क्वेश्चन दोनों साथ में वीडियो में दिखा दे रहे हैं। और वैसे व्यूअर जो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हुए हैं वह हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं और इस तरह का टेस्ट दे सकते हैं। हम लोग का टेस्ट जो है बिल्कुल ईसीएल के एग्ज़ाम की तरह से होता है, ऑनलाइन। आप टेस्ट दीजिए, टेस्ट के बाद आंसर की मिलेगा। आंसर की में अगर आपको कहीं गड़बड़ी लगता है तो आप प्रूफ के साथ अपना ऑब्जेक्शन डालिए, चैलेंज कीजिए। और अगर आपका ऑब्जेक्शन सही पाया जाता है तो आंसर की को बदला जाएगा या फिर बोनस मार्क्स दिया जाएगा। और ये सब हो जाने के बाद आपको एक मेरिट लिस्ट दिया जाएगा रैंक वाइज, जिस तरह ईसीएल का रिजल्ट निकला था रैंक बाय रैंक वन, किसी का rank one, rank two, rank three, जो सबसे ज़्यादा स्कोर किया रैंक वन, इस तरह से आपको एक मेरिट लिस्ट भी दिया जाएगा, जिससे आप जो है अपना प्रिपरेशन को एनालिसिस कर सकते हैं, अपना चेक कर सकते हैं कि आपका प्रिपरेशन कैसा है। 500-700 कैंडिडेट के बीच में आप जो है आराम से अपना पोजीशन देख सकते हैं कि आप जो है अभी ऑल ओवर इंडिया में माइनिंग स्टूडेंट के बीच में कितना रैंक में आ रहे हैं। तो चलिए कल जो टेस्ट हुआ था उसके आंसर की को आपको बता देते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है the process of erosion includes, मतलब इरोजन जो होता है उसका प्रोसेस क्या क्या है। तो इसका राइट आंसर जो है डिसइंटीग्रेशन और ट्रांसपोर्टेशन दोनों होगा। तो इसका आंसर जो है बोथ ए एंड बी होगा। डिसइंटीग्रेशन का मतलब हो जाता है किसी चीज़ का टूटना और ट्रांसपोर्टेशन का मतलब हो जाता है उसका एक प्लेस से दूसरे प्लेस में चले जाना किसी ट्रांसपोर्टेशन मीडियम के द्वारा। तो इरोजन जो है वो दोनों को प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है diamond deposits are found in, diamond deposit कहाँ फाउंड है, कहाँ मिलता है? तो फ्रेंड्स बता दें कोलार एरिया में जो है वो गोल्ड मिलता है, सिंहभूम एरिया में आयरन मिलता है, पन्ना एरिया में डायमंड मिलता है। तो बहुत सारा स्टूडेंट को अगर नहीं पता था तो वो यहाँ से देख लीजिएगा कि इसका राइट आंसर जो है पन्ना होगा। आप लोग पहले भी सुने होंगे पन्ना एक तरह का प्रीशियस स्टोन होता है, इसी वजह से वहाँ का नाम पन्ना भी पड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है कि when copper is alloyed with tin it is known as. बहुत लोगों ने ब्राज आंसर किया, ब्राज नहीं होगा फ्रेंड्स, ब्राज मतलब कुछ और हो जाता है, ब्रॉन्ज इसका राइट आंसर होगा। अमलगम जो है, अमलगम कुछ और चीज़ होता है, गोल्डन मेटल कुछ और चीज़ होता है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको यहाँ से क्लियर भी होते चल रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Korba coalfield located in, Korba coalfield कहाँ लोकेटेड है? तो इतना इजी इजी क्वेश्चन पे भी स्टूडेंट जो है वो मिस्टेक कर दे रहा है। झारखंड में जो है बोकारो कोलफील्ड है, झरिया कोलफील्ड है, कर्णपुरा कोलफील्ड है। वेस्ट बंगाल में रानीगंज कोलफील्ड है, उड़ीसा में तलचर कोलफील्ड है, छत्तीसगढ़ में कोरबा कोलफील्ड है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं फ्रेंड्स कि बक्साइट का इस्तेमाल किस इंडस्ट्री में होता है। तो फ्रेंड्स बक्साइट जो है वो एल्यूमिनियम का ओर है, तो आयरन इसका आंसर नहीं होगा। आयरन अगर हेमाटाइट और मैग्नेटाइट पूछता तो आयरन होता। फर्टिलाइज़र में ज़्यादातर यूरिया का इस्तेमाल होता है, और जहाँ तक आपको बता दें यूरिया जो है वो मैक्सिमम सिंथेटिक होकर के ही बनता है। सीमेंट फैक्ट्री में सबसे ज़्यादा जिप्सम, लाइम ये सब का इस्तेमाल होता है, तो इसका राइट आंसर एल्यूमिनियम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the longest flowing river in India is. Friends बहुत कोई को ब्रह्मपुत्र और गंगा में कंफ्यूजन था, तो बता दें ब्रह्मपुत्र नहीं है, ब्रह्मपुत्र लॉन्गेस्ट है अगर आप उसको चीन के साथ जोड़ करके देखिएगा तो, बट यहाँ इंडिया का पूछा जा रहा है तो आपको गंगा ही देना पड़ेगा। और पेनिनसुलर रीजन के लिए गोदावरी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं friends, the southern most point of the India is. देखिए यहाँ पे मैक्सिमम स्टूडेंट ने कन्याकुमारी आंसर लिखा है, बट अगर आपसे पूछे the southern most point of India in land, अगर ज़मीन पे पूछे तो वहाँ पे कन्याकुमारी होगा, लेकिन इंदिरा पॉइंट जो है वो सबसे साउथर्न पॉइंट है हम लोग का सी में, जो अंडमान निकोबार में पड़ता है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं friends, the prime minister of India is the head of state government नहीं होगा, स्टेट गवर्नमेंट का हेड चीफ मिनिस्टर होते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट इसका राइट आंसर है। बोथ गवर्नमेंट जो कह रहे हैं नहीं फ्रेंड्स, बोथ गवर्नमेंट का हेड नहीं होता है प्राइम मिनिस्टर, तो इसका राइट आंसर सेंट्रल गवर्नमेंट होगा। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कितने शेड्यूल्स है? तो फ्रेंड्स बारह शेड्यूल्स है। और एक क्वेश्चन इसमें बन सकता है कि जब हम लोग का कॉन्स्टिट्यूशन बना था तब कितना शेड्यूल था, तो उस समय शायद नौ था, एक बार देख लेना होगा। Which of the following gas is found in maximum percentage in mines atmosphere. तो फ्रेंड्स इसमें बहुत सारे स्टूडेंट ऑक्सीजन को लेके कंफ्यूज थे। ठीक है, ऑक्सीजन का परसेंटेज ज़्यादा होता है, लेकिन मैक्सिमम जो परसेंटेज होता है वो नाइट्रोजन का होता है, जो जिस तरह से जाता है उसी तरह से वापस आ जाता है बिना कहीं कंज्यूम हुए। It is not a braking system of dumper. तो फ्रेंड्स इसका मैक्सिमम लोगों ने सही आंसर दिया स्टॉपर, क्योंकि सर्विस ब्रेक होता है, पार्किंग ब्रेक होता है, रिटार्डर ब्रेक होता है, स्टॉपर ब्रेक नाम से कोई ब्रेक नहीं होता है। फायर टेंडर जो है वो फायर फाइटिंग के लिए यूज़ होता है। इसमें मैक्सिमम लोगों ने सही आंसर दिया है, जिन्होंने गलत आंसर दिया है जा कर के वेरीफाई कर लीजिएगा। Performance of blasting is calculated by stripping ratio नहीं होगा, पावर फैक्टर, पावर फैक्टर भी नहीं होगा, अगर पाउडर फैक्टर रहता तो होता, स्पेस फैक्टर नहीं होगा, नन ऑफ these इसका राइट आंसर है। ये क्वेश्चन ऑलरेडी एनसीएल में पूछा जा चुका है, उसका ऑप्शंस में नन ऑफ these की जगह पाउडर फैक्टर था, लेकिन वहाँ पे भी पावर फैक्टर लिखा हुआ था, दोनों ऑप्शंस में दिया हुआ था, तो बहुत स्टूडेंट जो है पावर फैक्टर मार के आया था, तो ये गलती स्टूडेंट दोबारा ना करे इसलिए हम ये क्वेश्चन इंक्लूड किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है एवरी आरटीपी मतलब rescue trained person shall be re examined once एटलीस्ट डैश मंथ, मतलब मेडिकल के लिए यहाँ एक वर्ड छूट गया है, मेडिकल वर्ड, तो मेडिकल री एग्जामिन लिखना था, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। मैक्सिमम स्टूडेंट ने बारह महीना सही आंसर दिया है। आपको रेस्क्यू रूल में ये चीज़ मिल जाएगा कि साल में एक बार जो है री एग्जामिनेशन करना है, medical re examination. Every rescue station there shall be appointment dash superintendent and maintain a rescue brigade of not less than dash R T P. इसका राइट आंसर एक सुपरिटेंडेंट और कम से कम अठारह लोगों का ब्रिगेड एक रहना चाहिए जो रेस्क्यू ट्रेंड पर्सन रहेंगे। इसमें अगर इंस्ट्रक्टर पूछे तो इंस्ट्रक्टर दो हो जाएगा, अगर इंस्ट्रक्टर सुपरिटेंडेंट की जगह पूछता तो दो और अठारह इसका सही आंसर होता, लेकिन क्योंकि सुपरिटेंडेंट पूछा गया है तो एक और अठारह होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं फ्रेंड्स कि when steaming is insufficient then there is a chance of over breakage of coal. जब जब बारूद ज़्यादा डालेंगे तब होगा ब्लोन। इसके बाद आ जाता है एक्सेसिव ग्राउंड वाइब्रेशन। इसमें जब ज़रूरत से ज़्यादा बारूद और ज़रूरत से ज़्यादा स्टेमिंग या फिर होल का डेप्थ ज़्यादा हो जाता है तब होता है। ब्लोन थ्रू शॉर्ट्स, जब दो जगह का पार्टीशन कम हो जाता है तब होता है, तो इसका right answer blown out short हो जाएगा, होल का फूका जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था? नेक्स्ट क्वेश्चन हाइड हो गया है, बट यहाँ पे रिलीविंग होल वाला ये क्वेश्चन था, रिलीविंग होल का कितना सेंटीमीटर रहेगा, तो बहुत स्टूडेंट ने 0.3 मार दिया है, गलत है, वो क्लियरेंस का आंसर होता है, 30 सेंटीमीटर रिलीविंग होल का आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, it is known as sudden violent expansion of coal pillar. Coal pillar के sudden violent expansion, air blast जब हम लोग बोलते हैं, जब ऊपर से रूफ फॉल होता है और अचानक लार्ज वॉल्यूम ऑफ एयर जो है गैलरी में आ जाता है, उसको एयर ब्लास्ट बोलते हैं। लोकल फॉल आपको पता ही होगा, जो सपोर्ट हटा देने के बाद तुरंत हो जाता है। इसका राइट आंसर कोल बम्प्स होगा। Next question, what should be the minimum anchorage strength of roof bolt after thirty minutes. तो फ्रेंड थर्टी मिनट के बाद तीन टन लोड होना चाहिए। जो लोग एक टन, पाँच टन, दस टन दिए हैं भाई एकदम गलत है, आप लोग इसको देख लीजिएगा। ड्राई रूट, वेट रूट जो है टिम्बर सपोर्ट, खुट्टा सपोर्ट, लकड़ी का जो सपोर्ट है उससे जुड़ा हुआ चीज़ है, तो इसका रूफ बोल्ट गलत आंसर होगा, पावर सपोर्ट गलत आंसर होगा, हाइड्रोलिक प्रोब भी गलत आंसर होगा, ये लकड़ी का बीमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, minimum space required for first aid room is ten metre square. Point number one. Point number two, minimum space required for rest shelter is fourteen metre square. Point number three, rescue station is smaller than rescue room. तो फ्रेंड्स इसमें पॉइंट नंबर वन बिल्कुल सही है, पॉइंट नंबर टू बिल्कुल सही है और पॉइंट नंबर थ्री बिल्कुल गलत है। रेस्क्यू स्टेशन हमेशा बड़ा होता है रेस्क्यू रूम से। इसके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप हमको कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम इसका अच्छा से एक्सप्लेनेशन आपको दे देंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा ओनली थ्री is incorrect. आप देखिएगा ऑप्शंस बहुत कंफ्यूजिंग ऑप्शंस दिया हुआ है, जो ध्यान से ऑप्शंस नहीं पढ़ेगा वो गड़बड़ हो जाएगा। ओनली थ्री is incorrect, यही सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आता है delay between the ignition of and application of heat source is called lag of ignition. Point number one. Point number two, foam type fire extinguisher is good for class E fire. Point number three, fire damp is also name same name as of C H four. तो फ्रेंड्स बहुत लोगों ने इसमें आंसर दिया one two three is correct. देखिए पॉइंट नंबर टू बिल्कुल गलत है क्योंकि हम लोग foam type fire extinguisher class E में यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि उससे करंट लगने का खतरा होता है। तो पॉइंट नंबर टू जो है वो इनकरेक्ट है, तो इसका मतलब point number one and three are correct. तो इसका last option point one and three are correct सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the rate of increase of temperature with the depth is called geothermal gradient बोला जाता है, जो लगभग थर्टी एट डिग्री होता है। तो इसमें बहुत लोग कंफ्यूज कर रहे थे, लेकिन मैक्सिमम लोगों ने इसका सही आंसर दिया, लगभग 88% स्टूडेंट ने सही आंसर दिया। Friction clutch is used in endless haulage. इसमें भी बहुत लोग टेल रोप हॉलेज और इंडलेस हॉलेज में कंफ्यूज हो जाते हैं। फ्रिक्शन क्लच जो है वो इंडलेस हॉलेज में ही यूज होता है। Next question, fill up of void in open cast mines is known as reclamation. ठीक है, लगभग 91% स्टूडेंट सही आंसर दिया है। Velocity of detonation is the property of explosive not detonator. Detonator का प्रॉपर्टीज नहीं होता है, वीओडी जो है वो एक्सप्लोसिव का प्रॉपर्टी होता है। मानते हैं डेटोनेटर के अंदर भी एक्सप्लोसिव होता है, लेकिन जब भी आपसे वीओडी पूछे तो वो सिर्फ और सिर्फ एक्सप्लोसिव का होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स कि देखिए ये एक्सप्लोसिव वाला क्वेश्चन में कितना गलत किए थे, सेवेंटी परसेंट लोग सही दिए, बाकी थर्टी परसेंट लोग गलत आंसर दिए हैं। Long wall method is generally employed in coal mining. चलिए इसमें मैक्सिमम लोग सही आंसर दिए हैं। Plumb bob is used in centering. Levelling के लिए हम लोग स्प्रिट लेवल का यूज करते हैं, सेंटरिंग के लिए प्लम बॉब और यूट्यूब का इस्तेमाल करते हैं। Ultraviolet rays are absorb by ozone layer. Friends बहुत आसान क्वेश्चन है, इसमें भी स्टूडेंट अगर गलत कर रहे हैं तो भगवान ही मालिक है उनका, क्योंकि लगभग अठारह परसेंट सत्रह परसेंट स्टूडेंट जो है वो गलत किया है। बेसाल्ट का वेदरिंग से ब्लैक कॉटन सॉइल बनता है। बेसाल्ट जो है हम लोग का इंडिया का पेनिनसुलर रीजन में बेसाल्ट का बना हुआ है, जो हम लोग का डेक्कन प्लेटू है वो बेसाल्ट का बना हुआ है। और डेक्कन प्लेटू जो हम लोग का डब्ल्यू सी एल है उधर ब्लैक कॉटन सॉइल मिलता है। इससे भी आपको अंदाज़ा लग जाना चाहिए था कॉमन सेंस से। चलिए यहाँ पे तीस का तीस क्वेश्चन कवर्ड हो गया। उम्मीद है आपको सबका आंसर मिल गया होगा। इसमें से आपको जिसका भी आंसर में डाउट है या फिर जिसका भी आंसर में आप चाहते हैं चैलेंज करना, आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। और जो लोग हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लोग का नंबर दिया हुआ है आ, या व्हाट्सएप का लिंक दिया हुआ है, आप उसमें जा कर के हम लोग का व्हाट्सएप से जुड़ जाइएगा। उसमें क्या होगा कि इन फ्यूचर माइनिंग का कोई भी ऑल इंडिया लेवल पे एग्ज़ाम होगा या टेस्ट होगा तो आप लोग उसमें पार्टिसिपेट कर पाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए जय हिंद।